वेलकम टू होम फूर गैलरी आज हम बनाएंगे नीम्बू सोड़ा और नीम्बू पानी सबसे पहले नेखेंगे नीम्बू सोड़ा इसके लिए मैंने यहां पर लिया है एक ग्लास उसमें डाली है दो चमर शक्कर इसके साथ साथ इसमें जाएगा आधे नीम्बू का रस दो आइस क्यूब्स और थोड़ा सा नमक अब इसमें हम डालेंगे प्लेइन सोड़ा मैंने किनले का यूज किया है आप कोई भी उसकर सकते हैं लोग हो गया आपका लेमन सोड़ा तयार एक दम फ्रेश रिफ्रेशिंग इसे थोड़ा सा हिलाना है इसमें शक्कर है उसका टे प्रेशिंग रेसिपी है एक बार ट्राय करके जरूर देखें बहुत ही टेस्ट में बढ़िया लगती है अभी इसी तरह से हम देखेंगे निम्बू पानी की रेसिपी इसके लिए मैंने यहां पर लिया है एक ग्लास पानी इसमें जाएगा आदा निम्बू करस इसके साथ इसमें जाएगी दो चमच चीनी और थोड़ा सा नमा इसे हम थोड़ा सा फ्लेवर वाला बनाएंगे इसके लिए मैंने आदा चमच सौफ इसे थोड़ा सा क्रश करके हमें इस पानी में डालना है इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है आप ट्राय करके जरूर देखे इसे अच्छे से मिक्स करके लेना है ताकि सौफ का फ्लेवर थोड़ा सा पानी में उतर जाए अब लिया है मैंने एक ग्लास इसमें जाएंगे आइस क्यूप्स और ये जो पानी है इसे चान कर हमें ग्लास में डाल देना है बस हो गया हमारा अथिनिटिक नीमो पानी तयार रिफ्रेशिंग वाला इस समर की गर्मी से बचाने के लिए इसे एक बार ट्राय करके जरूर देखें कमेंट करना ना बुलें और लाइक शेर सबस्क्राइब करें हूम फूर गया लिए